नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं NewsClick का Daily Round-up शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। बिहार श्रमिक, किसान और संविदा कर्मचारी हड़ताल को लेकर लामबंद। ओडिशा में हड़ताल करने पर कर्मचारियों को जेल भेजने के प्रावधान वाला विधेयक पारित। कोरोना अपडेट, देश में एक्टिव मामलों में आज फिर छह हजार उन्यासी मामलों की बढ़ोतरी। दिल्ली चलो के आह्वान से घबराई हरियाणा सरकार, सीमाएं सील, किसान मजदूरों ने कहा ऐतिहासिक होगा प्रदर्शन। रेल के निजीकरण के खिलाफ अनिश्चितकालीन हड़ताल के लिए भी तैयार हैं, कहा शिवकुमार मिश्रा ने। केंद्र सरकार की जन विरोधी, मजदूर विरोधी और किसान विरोधी नीतियों के खिलाफ समर्थन जुटाने के लिए विभिन्न मजदूर यूनियनों और किसान संगठनों की 26 नवंबर को होने वाले देशव्यापी आम हड़ताल की तैयारी पूरे बिहार में जारी है। मुख्य रूप से विभिन्न सार्वजनिक और निजी क्षेत्रों में काम कर रहे श्रमिकों, किसानों और कर्मचारियों को सीधे तौर पर प्रभावित करने वाली सरकारी नीतियों के खिलाफ विरोध करने के लिए इस हड़ताल से दो दिन पहले लामबंदी का यह अभियान अपने अंतिम चरण में प्रवेश कर गया है। ट्रेड यूनियन, किसान संगठन, विभिन्न संघ और एसोसिएशन इस अभियान के अंतिम चरण की तैयारी में जुटे हैं और इस हड़ताल के आह्वान को अमली जामा पहनाने के लिए अपनी तैयारियों की समीक्षा कर रहे हैं। सीपीआईएम, सीपीआई, सीपीआईएमएल सहित वाम दल इस हड़ताल के समर्थन में अब तक सामने आए हैं। बिहार में 27 नवंबर को इस हड़ताल के बाद किसानों का विरोध प्रदर्शन होगा। हाल ही में संपन्न बिहार विधानसभा चुनाव में अच्छे प्रदर्शन से उत्साहित वाम दलों के नेता और कार्यकर्ता इस हड़ताल को सफल बनाने के लिए सक्रिय रूप से धरातल पर काम कर रहे हैं। इन चुनावों में जहां सीपीआईएमएल ने 12 सीटें जीती और सीपीआईएम और सीपीआई ने दो-दो सीटें जीती हैं। राष्ट्रीय जनता दल ने भी इस हड़ताल को अपना समर्थन दिया है। हमारी अगली खबर है उड़ीसा से, जहां के मजदूर और अन्य कामगार वर्ग के लोग 26 नवंबर को देशव्यापी हड़ताल की तैयारी कर रहे हैं। इस कड़ी में संघ समर्थित मजदूर संगठन भारतीय मजदूर संघ को छोड़कर सभी 10 सेंट्रल ट्रेड यूनियन इस हड़ताल के समर्थन में हैं। उड़ीसा में भी सभी सेंट्रल ट्रेड यूनियन, स्वतंत्र फेडरेशन और कर्मचारी यूनियन इस हड़ताल की तैयारी में लगे हुए हैं। इस बीच 23 नवंबर सोमवार को विपक्ष के कड़े विरोध के बीच उड़ीसा सरकार ने आवश्यक सेवा अधिनियम संशोधन विधेयक विधानसभा में पारित कर दिया है, जिसमें हड़ताल करने वाले सरकारी कर्मचारियों के लिए कारावास की सजा का प्रावधान किया गया है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक की ओर से गृह मंत्री, गृह राज्य मंत्री डीएस मिश्रा द्वारा सदन में पेश किए गए विधेयक को गलत बताते हुए कांग्रेस सहित पूरे विपक्ष ने उसके दंडात्मक प्रावधानों के लिए विरोध किया।
विधेयक में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को अवैध हड़तालों के लिए उकसाने और उसे फंडिंग करते हुए पाया जाता है तो उसे कारावास की सजा होगी, जो एक वर्ष तक हो सकती है और पांच हजार रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज बुधवार यानी 25 नवंबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के चौवालीस हजार तीन सौ छिहत्तर नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज चार सौ इक्यासी मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित सैंतीस हजार आठ सौ सोलह मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में आज फिर से छह हजार उन्यासी मामलों की बढ़ोतरी हुई है। देश में कोरोना के मामलों की कुल संख्या बढ़कर बानवे लाख बाईस हजार दो सौ सोलह हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख चौंतीस हजार छह सौ निन्यानवे मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार रिकवरी रेट शून्य दशमलव शून्य चार फीसदी घटकर तिरानवे दशमलव सात एक फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से अब तक छियासी लाख बयालीस हजार सात सौ इकहत्तर मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब कुल एक्टिव मामलों की संख्या बढ़कर चार दशमलव आठ दो फीसदी यानी चार लाख चौवालीस हजार सात सौ छियालीस हो गई है। आईसीएमआर द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक तेरह करोड़ अड़तालीस लाख इकतालीस हजार तीन सौ सात सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से ग्यारह लाख उनसठ हजार बत्तीस सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। मजदूर किसानों की एकता से बीजेपी सरकार डरी दिख रही है, इसलिए वो किसान मजदूर दिल्ली ना पहुंच सके इसके लिए हर हथकंडा अपना रही है। परंतु ऐसा लग रहा है किसान और मजदूर भी इस बार आर पार की लड़ाई के मूड में हैं। उन्होंने भी साफ तौर पर कहा उनका यह विरोध प्रदर्शन ऐतिहासिक होगा। केंद्र के कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों के दिल्ली मार्च के पहले हरियाणा के मुख्यमंत्री Manohar Lal Khattar ने मंगलवार को कहा कि पंजाब के साथ लगने वाली राज्य की सीमाएं 26 और 27 नवंबर को बंद रहेंगी। खट्टर ने कहा पंजाब के साथ लगने वाली सीमाएं दो दिनों के लिए सील रहेंगी। उन्होंने कहा कि कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पुलिस सख्त कदम उठाएगी। खट्टर ने यह भी कहा कि मैं किसानों से अपील करता हूं कि कुछ संगठनों द्वारा किए गए Dilli Chalo के आह्वान का कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि केंद्र द्वारा बनाए गए तीन कानूनों किसानों के हित में ही है। हम मंडियों की संख्या और बढ़ाएंगे, एमएसपी पहले की तरह जारी रहेगा। किसान संगठनों ने दिल्ली मार्च के मद्देनजर 26 और 27 नवंबर को हरियाणा सरकार द्वारा पड़ोसी राज्य से लगी अपनी सीमाएं सील करने का निर्णय लिए जाने की मंगलवार को निंदा की। All India Railway Men's Federation के महासचिव शिव कुमार मिश्रा NewsClick से बात करते हुए 26 को होने वाले देशव्यापी हड़ताल के साथ अपने समर्थन को जाहिर करते हैं और बताते हैं कि निजीकरण के खिलाफ लड़ाई अभी लंबी चलेगी। आइए उन्हें सुनते हैं।
देखिए, All India Railway Federation का जी एक बहुत सोच है, आज से नहीं है। ये एक तकरीबन सोलह साल से हमारा ये सोच है।
हमने इस विषय को कलकत्ते के अंदर जो है वो डेढ़ दिन बहस किया इस मसले पर, और हम लोग इस नतीजे पर पहुंचे कि एक दिन की हड़ताल जो है वो रेलवे मैन के लिए संभव नहीं है, क्योंकि एक दिन की हड़ताल आठ घंटे की हड़ताल होती है। आठ घंटे की हड़ताल में हमारी जो शिफ्ट है रेलवे मैन जिस हिसाब से काम करता है, तो वो शिफ्ट जो है वो <coughs> सेवेंटी टू आवर्स में पूरी होती है। तो अगर हम ऐसी कोई हड़ताल करते हैं जिसमें कि आठ घंटे के लिए हड़ताल हो, तो पता चलेगा कि चार पांच शिफ्ट में काम करने वाले लोग तो गैर हड़ताली हैं, एक शिफ्ट वाला हड़ताली हो गया। 1968 में जब हमने एक दिन की हड़ताल की तो इतना ज़बरदस्त विक्टिमाइजेशन हुआ और यही हालत हुई कि एक शिफ्ट में काम करने वाले लोग बुरी तरीके से विक्टिमाइज हो गए। हम लोगों ने एक मन बना लिया कि नहीं, ये एक दिन की हड़ताल जो है वो रेलवे मैन के लिए संभव नहीं है। अब रह गया सवाल सेंट्रल ट्रेड यूनियन के लोग जो हैं वो हमसे बाहर नहीं है, हम उनसे बाहर नहीं हैं। हमने सेंट्रल ट्रेड यूनियन के सामने इस सवाल को रखा कि भाई हम हमारे से वो अलग नहीं है, हम उनसे अलग नहीं हैं और हम भी central union central trade union के साथ हैं। लेकिन हमने उनसे अपील ये की, मैंने स्वयं की <coughs> सॉरी, कि आप ये जो समस्याएं हैं जिनको कि लेकर के हम लोग लड़ाई का काम कर करने जा रहे हैं, ये मांगे एक दिन की हड़ताल से पूरी नहीं हो सकती। इसके लिए अनिश्चितकालीन हड़ताल का फैसला करना चाहिए। साथियों ने इस बात को गंभीरता से लिया भी, लेकिन मुझे नहीं मालूम है किस मजबूरी में हर बार वो एक दिन की हड़ताल बात करते हैं। हमने उनको ये बात कहने का काम जरूर किया है कि एक दिन की हड़ताल से ये समस्याओं का हल नहीं होगा। इन समस्याओं का हल तभी होगा जब तमाम केंद्र सरकार के संगठन इकट्ठा होकर के अनिश्चितकालीन हड़ताल की बात करेंगे और अगर हमारे केंद्रीय श्रम संगठन मिल करके अनिश्चितकालीन हड़ताल की बात करेंगे तो हम पूरे तौर पर उस हड़ताल में शाना बशाना शामिल होंगे, रादर उसकी अगुवाई करने का काम करेंगे। दूसरी बात यह है कि जहाँ तक ये छब्बीस तारीख की हड़ताल की बात है, पहले भी जो एक दिन की हड़तालें हुई हैं उसमें All India Railway Federation ने <coughs> उनको अपना समर्थन देने का काम किया है और कोशिश की है कि हर जगह धरना हो, प्रदर्शन हो। जो नैतिक समर्थन है वो All India Railway Federation ने हमेशा उनको दिया है। 26 तारीख को भी जो हड़ताल है उसका All India Railway Federation पूरी ताकत से नैतिक समर्थन देने का काम करेगी। और ये निश्चित है कि अगर हमें हड़ताल की बात अगर करी जाए तो आठ घंटे की हड़ताल रेलवे मैन के लिए पॉसिबल नहीं है। जिस दिन संपूर्ण जो है वो हड़ताल की बात होगी, अनिश्चितकालीन हड़ताल की बात होगी, All India Railway Federation सबसे आगे झंडा लेकर के खड़ा होगा और निश्चित तौर पर लड़ेगा। मुझे आशा है कि आने वाले कल में जब हम अपनी लड़ाई का अनिश्चितकालीन हड़ताल का फैसला करेंगे, सारे केंद्र सरकार के जो श्रम संगठन हैं, केंद्रीय श्रम संगठन हैं, वो अप्रिशिएट करेंगे और वो भी हमारे साथ शामिल होने का काम करेंगे, ऐसी मुझे आशा है।
आज के Daily Round-up में बस इतना ही। NewsClick के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।